देखो भाई, आज हम नापने का तरीका सीखेंगे, ठीक है, पहले लोग कैसे नापते थे, ठीक है, कितने प्रकार से नाप सकते हो तुम, नाप के दिखाओ इसको कैसे नापोगे, हाँ, इसको क्या बोलते हैं, बित्ता, बित्ता बोलते हैं, नापो, गिनते जाओ, कितना बि अब ये वाला लाइन ना पो हूँ इसे ना अपना अभी निए बैटो और ये कितना बित्ता हुआ अब ब्लेगा चल चल काउंग गिन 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 च्छे बित्ता और चार उमले पांच बित्ता और चार उमले अब इसको ना पूँ ये वाला चो उसको ना पूँ हाँ ठीक है और कितने प्रकार से ना पूँ गए हो इससे भी ना अच्छा ना पूँ अच्छा इस तरीके से भी ना पते हैं हाँ एक हाथ है फिर दो हाथ और का तो हुआ है बित्ता से ना पूँ वहां के बाद दो हाथ के बाद बित्ता से ना पूँ अब बित्ता से ना पूँ अब बित्ता से ना पूँ कितना बित्ता हुआ अच्छा उंगली से दो हाथ और पांच उंगली है अब इसको नापो पूरा तीन हाथ हो गया हाँ ठीक है अब और क्यासे नापो गए अच्छा छोड़ो और किस बरकार से नापते हैं अच्छा इसे लाग से भी नाप सकते हैं नापो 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 कैसे नापो गिनो ऐसे ही गिनके पता ना पूरा कितना डग है ठीक है अब उंगली से नापो वहाँ पूरा ने हुआ है हाँ हाँ और क्या से नाप सकते हैं इसकेल से नाप सकते हैं लकडी लगली का रखा आ है लगली दो उसको लगली से नाप हो तो समझ गया है पहले लोग किस तरीके से नापते थे ऐसे ही नापते थे ना आपने कहते हो हाँ अब कोई एक लड़की आएगी वो नापेगी अच्छा इसको तो पहले ये नापेगी अच्छा एक रॉल को दो एक रॉल को दो चलो चलो पहले कितने प्रकार से नाप के दिखाओगी तुम नाप हो इसको क्या बोलते हैं बोलो क्या बोलते हैं ए लड़की तुम बोलो क्या बोलते हो बिता कितना हुआ ये कितना बिता नापे बोल गई फिर से नाप कितना बिता हो रहा है पांच बिता हुआ अब इस बाली लाइन को नाप हो ये कितना बिता हैं कितना बिता और कितने और दूसरे परकार से नाप हो अब दूसरे परकार से नाप हो अब कैसे नाप होगी और ऐसे भी नाप सकते हैं ना कितना हुआ दो हाथ और एक बिता है ना दो हाथ और एक बिता और कैसे नाप होगे लकडी से भी नाप सकते हैं पैर से नाप कि दिखाओ पहले लकडी से फिर पैर से नापना कैसे नापते हैं कितना लगड़ी हो गया तीन लगड़ी और किस परकार से नापते हैं पैर से कैसे नापते हैं बताओ अभी सबसे नपवाएंगे हम ठीक है पांच देखो इसने जब नापता तो कितना पैर नापता इसका पैर अलग आया था उसका बित्ता भी अलग आया है इसका बित्ता भी अलग आया है ना अब पैर से वह प्हकता पैर अलग अलग नाप आती है नैस यह बताओ बित्ता-व पैर से-न आपने पर अलग अलग नाप क्यों आती है हां किसी का भीड़ा होता है किसी वह पैर कि छोटा होता है